आज भी Circuit के नाम से arshad warsi को हर कोई जानता है। जी हाँ, आज हम आपको अपने इस रिपोर्ट में उनकी जिंदगी से जुड़ा एक ऐसा सच बताएंगे जिसे बहुत कम लोग जानते हैं। संजू बाबा के साथ मिलकर जिस तरह से arshad warsi ने Circuit का किरदार निभाया, मानो वो किरदार आज भी लोगों के जहन में है। लेकिन यहाँ पर हम आपको ये बता दें कि arshad warsi, जिन्होंने अपने शुरुआती करियर में काफ़ी ज़्यादा उतार चढ़ाव देखे हैं। जी हाँ, बचपन में ही arshad warsi के सर पर से माँ-बाप का साया उठ गया। अरशद की शुरुआती शिक्षा नासिक महाराष्ट्र से हुई। सिर्फ दसवीं क्लास तक ही अरशद ने पढ़ाई की। स्कूल छोड़ने के बाद अरशद ने महज सत्रह साल की उम्र में ही सेल्समैन की नौकरी करना शुरू कर दी और वो घर-घर जाके कॉस्मेटिक का सामान बेचा करते थे। जी हाँ, फिर अरशद ने फोटो लैब में काम सीखा। इस दौरान उन्होंने अपनी दिलचस्पी डांस सीखने में भी दिखाई। इसके लिए उन्होंने डांसिंग ग्रुप को ज्वाइन किया और इंडियाज डांस कंपटीशन का खिताब नाइनटीन नाइंटी वन में अपने नाम कर लिया। इसी जगह पर उनकी मुलाकात मारिया गोरेटी से हुई, जिनसे उन्होंने साल नाइनटीन नाइंटी थ्री में शादी कर ली और आज अरशद के दो बच्चे भी हैं, जिसमें से एक बेटा और एक बेटी है। आपको शायद ही ये पता हो कि साल नाइनटीन एटी सेवन में अरशद ने असिस्टेंट डायरेक्टर के तौर पर भी काम किया है। उन्होंने महेश भट्ट के साथ मिलकर ठिकाना और काश जैसी फिल्मों की बागडोर संभाली है। अरशद को शुरुआती से ही डांस और कोरियोग्राफी में दिलचस्पी थी। साल नाइनटीन नाइंटी थ्री में उनको फिल्म रूप की रानी चोरों का राजा का टाइटल ट्रैक कोरियोग्राफ करने का मौका मिला था। वहीं जब अरशद को कोरियोग्राफी में कामयाबी हासिल हो गई तो उसके बाद नाइनटीन नाइंटी सिक्स में फिल्म तेरे मेरे सपने में काम करने का भी मौका मिला। अरशद की किस्मत यहाँ भी रंग लाई और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर काफी ज्यादा सुपरहिट रही। सबसे बड़ी बात यहाँ पर ये थी कि इस फिल्म में मौका उन्हें जया बच्चन ने दिया था और उसके बाद तो अरशद का स्टारडम शुरू हो गया। फिर वो संजय बाबा के साथ नजर आए और उसके बाद तमाम तरह की बड़ी हिट फिल्मों में अरशद ने काम किया। अरशद की सबसे सुपरहिट फिल्म है मुन्ना भाई एम बी बी एस, जिसमें उनके रोल को आज भी पसंद किया जाता है। next nine news से आरती की रिपोर्ट।